दोस्तों, आज आप सुनेंगे मशहूर लेखक dan brown के मशहूर उपन्यास एंजल्स एंड डीमंस का चौथा भाग हिंदी में। अब तक आपने सुना यूरोप की साइंटिफिक रिसर्च की एक बहुत बड़ी लैब जिसका नाम CERN है, स्विट्ज़रलैंड में स्थित है। वहाँ के एक प्रसिद्ध वैज्ञानिक Leonardo Vetra की बहुत ही रहस्यमयी तरीके से हत्या हो जाती है। CERN का डायरेक्टर मैक्समिलियन कोलर इस हत्या की जांच के लिए अमेरिका के एक symbolist robert langdon को बुलाता है, क्योंकि मरे हुए वैज्ञानिक की छाती पर एक निशान ब्रांड किया गया है जो कि एक प्राचीन संस्था इल्यूमिनाटी का है। Leonardo Vetra नाम का ये वैज्ञानिक अपनी बेटी विटोरिया के साथ मिलकर किसी चीज़ पर रिसर्च कर रहा था। विटोरिया उनको बताती है कि वे लोग किस चीज़ पर काम कर रहे थे। वो कोलर और लैंगडन को ये भी बताती है कि उसके पिता ने इस बात की खोज कर ली थी कि ब्रह्मांड की उत्पत्ति कैसे हुई है और इसी प्रक्रिया में उन्होंने एक नए पदार्थ का निर्माण किया जिसका नाम है एंटीमैटर। उसके बाद उनको पता चलता है कि एंटीमैटर लैब से गायब हो चुका है और चुराने वाले ने इस काम को करने के लिए लैब का गेट खोलने के लिए Leonardo Vetra की आंख का इस्तेमाल किया है। तभी डायरेक्टर कोलर के पास स्विस गार्ड का एक फ़ोन आता है। स्विस गार्ड वो शाही दस्ता होता है जो पोप की सुरक्षा के लिए वेटिकन सिटी में नियुक्त होता है। वे लोग कोलर को बताते हैं कि उनके यहाँ कहीं पर किसी सिक्योरिटी कैमरे में एक बॉक्स नज़र आ रहा है जिसके ऊपर CERN लिखा हुआ है। कोलर समझ जाता है कि ये वही चुराया हुआ एंटीमैटर का बॉक्स है। वो खुद काफ़ी बीमार है, इसलिए robert langdon और विटोरिया तुरंत वेटिकन के लिए रवाना हो जाते हैं। रास्ते में फ्लाइट में robert langdon विटोरिया को इल्यूमिनाटी के बारे में बहुत सी बातें बताता है। फ्लाइट पूरी करने के बाद उन दोनों को हेलीकॉप्टर से वेटिकन सिटी ले जाया जाता है। वहां पर कॉन्क्लेव चल रहा है। कॉन्क्लेव यानी नए पोप का चुनाव, क्योंकि पिछले पोप की पंद्रह दिन पहले ही दिल के दौरे से मृत्यु हो गई है और इसलिए इस टाइम वहां नए पोप का चुनाव हो रहा है। पूरी दुनिया भर से एक सौ पैंसठ कार्डिनल वहां पर इकट्ठे हुए हैं। रॉबर्ट और विटोरिया को वहां के सिक्योरिटी के चीफ ओलिवेटी से मिलवाया जाता है। वो उसको अपनी बात समझाने की कोशिश करते हैं कि एंटीमैटर बहुत ही खतरनाक है और 24 घंटे का काउंटडाउन जो उसमें चल रहा है उसके पूरा होते ही वहां पर ऐसा विस्फोट होगा कि आधा मील तक के दायरे में कोई भी जिंदा नहीं बचेगा। वो उनकी बात पर ध्यान नहीं देता और उनके लाख कहने के बाद भी उस बॉक्स को ढूंढने की कोई कोशिश नहीं करता। वो खुद इसलिए परेशान है क्योंकि जो कार्डिनल वहां इकट्ठे हुए हैं उनमें से चार सबसे महत्वपूर्ण कार्डिनल, जिनमें से किसी एक को पोप बनना निश्चित है, वे लोग गायब हो चुके हैं। उसका सारा ध्यान उनको ढूँढने पर है। वो विटोरिया और लैंगडन को अपने ऑफिस में बंद करके किसी ज़रूरी काम से चला जाता है। बचने का तरीका सोचते हुए विटोरिया को एक आइडिया आता है और वो उसी ऑफिस के फ़ोन से डायरेक्ट कैमरलैंगो को फ़ोन मिलाकर उनसे बात करती है। कैमरलैंगो मतलब पोप के निजी सहायक, जो इस वक्त पोप का काम संभाल रहे हैं। कैमरलैंगो घबराई हुई विटोरिया की बातों को ध्यान से सुनते हैं और उनको मिलने के लिए अपने ऑफिस में बुलाते हैं। वहां जाकर रॉबर्ट और विटोरिया उनको सारी बात बताते हैं और कैमरलैंगो ओलिवेटी के प्रति नाराज़गी जाहिर करते हैं। अब आगे अध्याय सैंतीस। कैमरलैंगो ने विटोरिया से नजरें हटाकर ओलिवेटी को देखा और आश्चर्य से पूछा, क्या ये बातें सच हैं? देखिए सर, मैं मानता हूं कि यहाँ पर एक तरह का कोई डिवाइस हमारे सुरक्षा कैमरे में नज़र आ रहा है, लेकिन इसके बारे में मिस वेट्रा जिस तरह की खतरनाक और अजीब बातें कह रही हैं वो सही नहीं है। क्या यही वो चीज़ है? कैमरलैंगो ने एक स्क्रीन की तरफ इशारा करते हुए कहा। जी हाँ सर, ये वायरलेस कैमरा नंबर 86 पर नज़र आ रहा है। तो फिर अब तक तुमने इसे ढूंढने की कोशिश क्यों नहीं की? दरअसल ये काम इतना आसान नहीं है सर, और वैसे भी जिस बूंद की बात मिस वेट्रा कर रही हैं वो बहुत ही छोटी है। वो शायद उतना बड़ा विस्फोट नहीं कर सकती जितना वो बता रही हैं। अब विटोरिया का धैर्य जवाब देने लगा। उस बूंद में इतनी ताकत है कि पूरी की पूरी वेटिकन सिटी ध्वस्त हो सकती है। मैंने आपको जो भी कहा आपने उसे सुना भी था कि नहीं? ओलिवेटी पर कोई असर नहीं हुआ। विस्फोटकों के बारे में मुझे बहुत अनुभव है मैम, विटोरिया ने भी उतने ही तीखेपन से जवाब दिया। आपका अनुभव पुराना हो चुका है। मेरी पोशाक जिसको देखकर आप परेशान हो रहे हैं वो चाहे जैसी भी हो, लेकिन मैं दुनिया के सबसे ज़्यादा विकसित संस्थान में काम करती हूँ और वो भी वरिष्ठ वैज्ञानिक के पद पर। मैंने खुद वो एंटीमैटर ट्रैप बनाया है जिसकी वजह से वो बूंद अभी विनाश लीला नहीं कर पा रही है। और मैं आपको चेतावनी दे रही हूँ कि अगले छः घंटे के अंदर अगर आपने वो डिब्बा खोजकर नहीं निकाला तो आपके सुरक्षा गार्डों को अगली सदी में ज़मीन में बने एक बड़े गड्ढे के अलावा बचाने के लिए कुछ नहीं मिलेगा। ओलिवेटी पर इसके बाद भी कोई असर नहीं हुआ। वो बहस को जारी रखते हुए कुछ और बोलने ही लगा था कि कैमरलैंगो ने हाथ उठाकर उसे रोक दिया। देखो ओलिवेटी, खतरनाक हो या नहीं हो, इल्यूमिनाटी इसमें शामिल हो या नहीं हो, लेकिन ये जो भी चीज़ है इसे वेटिकन के अंदर नहीं होना चाहिए और कॉन्क्लेव के दौरान तो किसी भी कीमत पर नहीं। इसे तुरंत ढूंढकर हटाना ही होगा। इसकी खोज का इंतजाम करवाओ अभी। लेकिन सर, अगर हम अपने सारे स्टाफ को भी इसकी खोज में लगा दें तो भी इसको खोजने में कई दिन लग सकते हैं। और वैसे भी मिस वेट्रा से बात करने के बाद मैंने बैलिस्टिक के एक बड़े जानकार से एंटीमैटर के बारे में बात की है। मुझे इसके बारे में कहीं कोई उल्लेख नहीं मिला, कुछ भी नहीं। कैमरलैंगो की आवाज़ में गुस्सा झलकने लगा। देखो कमांडर, मैं तुम्हें बता दूं कि जब तुम मुझसे बात कर रहे हो, इसका मतलब ये है कि तुम इस कुर्सी से यानी मेरे ओहदे से बात कर रहे हो। मुझे अच्छी तरह मालूम है कि तुम मुझे गंभीरता से नहीं लेते, लेकिन कानूनन इस वक्त मैं यहाँ का सबसे बड़ा अधिकारी हूँ। अगर मेरी जानकारी सही है तो सारे कार्डिनल्स इस टाइम सिस्टीन चैपल में सुरक्षित हैं और कॉन्क्लेव शुरू होने से पहले तुम्हारे पास कोई लंबी चौड़ी जिम्मेदारियां नहीं हैं। मुझे ये बात समझ में नहीं आ रही कि तुम आखिर अपनी जिद पर अड़े क्यों हो। तुम इस यंत्र को ढूंढना क्यों नहीं चाहते? अब तो मुझे ये लगने लगा है कि तुम इस सम्मेलन के लिए जानबूझकर खतरा पैदा कर रहे हो। ओलिवेटी ढीठ की तरह खड़ा रहा। तभी अचानक उसके बेल्ट पर लगा वॉकी टॉकी जोर से बजने लगा। उसने उसका बटन दबाकर जोर से कहा, मैं अभी बिजी हूं, मुझे परेशान मत करो। उधर से आवाज़ आई, माफ़ कीजिएगा सर, मैं कम्युनिकेशन सेंटर से बोल रहा हूँ। मुझे लगा कि आपको ये बात बतानी बहुत ज़रूरी है कि अभी अभी हमें कहीं पर बम होने की धमकी मिली है। हाँ तो ठीक है ना, उससे निपटो, जो प्रोटोकॉल है उसका पालन करो। जी हम वही कर रहे हैं सर, लेकिन बम की धमकी देने वाले ने फ़ोन पर उसी चीज़ का नाम लिया है जिसके बारे में जानकारी इकट्ठा करने के लिए आपने कहा था, एंटी मैटर। क्या कहा तुमने? उसने किस चीज़ के बारे में कहा? Anti matter sir. उसने कहा कि यह विस्फोट एंटी मैटर से होगा और बहुत ही भयानक होगा। इसीलिए जब हम उसे ढूंढने की कोशिश कर रहे थे तो मैंने उसके बारे में और कुछ पता करने की कोशिश की और सच कहूँ तो एंटी मैटर के बारे में जो भी जानकारी मिली है वो बहुत ही डरा देने वाली है। लेकिन थोड़ी देर पहले तो तुमने कहा था कि बैलिस्टिक्स के विशेषज्ञ ने एंटी मैटर के बारे में किसी भी जानकारी से इनकार किया है। उससे नहीं पूछा मैंने सर, मैंने ये जानकारी ऑनलाइन इकट्ठा की है। ये एक बहुत ही भयंकर विस्फोटक पदार्थ होता है। ये कहना तो मुश्किल है कि ये जानकारी कितनी सही है, लेकिन उसमें ये कहा गया है कि एक पाउंड एंटी मैटर सौ एटम बमों के बराबर विस्फोट करने की क्षमता रखता है। ये बात सुनते ही ओलिवेटी की सिट्टी पिट्टी गुम हो गई। ऐसा लगा जैसे उसके सिर पर किसी ने कोई बहुत बड़ा पहाड़ तोड़ दिया हो। विटोरिया के चेहरे पर विजय का भाव था, लेकिन कैमरलैंगो के चेहरे पर डर तैर रहा था। क्या तुमने ये पता लगाने की कोशिश की कि वो फोन कहाँ से आया था? ओलिवेटी ने गार्ड से पूछा। नहीं सर, मोबाइल से कॉल आई थी, ये पूरी तरह से एनक्रिप्टेड थी। सैट लाइनें आपस में मिली जुली होती हैं, इसलिए किसी भी तरीके से उसका पता लगाना मुमकिन नहीं है। IF signature से ये तो पता चल रहा था कि उसने कहीं Rome से ही फ़ोन किया है, लेकिन लोकेशन के बारे में जानकारी नहीं मिल पाई। क्या उन्होंने फिरौती भी मांगी है? नहीं सर, उसने सिर्फ ये चेतावनी दी है कि कैंपस के अंदर एंटीमैटर छिपाया गया है। ठीक है, मैं वहां पहुंच रहा हूं। इस बीच अगर दोबारा उसका कॉल आए तो तुरंत मुझे बताना। लाइन पर दूसरी तरफ एक पल के लिए चुप्पी छा गई। फिर आवाज़ आई, वो अब भी लाइन पर ही है सर। ऐसा लगा जैसे ओलिवेटी को बिजली का झटका लगा हो। लाइन चालू है? जी सर, हम पिछले दस मिनट से ये पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो कहाँ से फ़ोन कर रहा है, लेकिन सिर्फ गड़गड़ाहट के अलावा हमें कुछ नहीं पता लग रहा।
शायद उसे भी पता है कि हम उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकते, इसीलिए वो ये कह रहा है कि जब तक उसकी बात कैमरलैंगो से नहीं कराई जाएगी तब तक वो फ़ोन बंद नहीं करेगा। ठीक है, तुम उसका फ़ोन इधर लगाओ अभी, कैमरलैंगो ने आदेश दिया। अगले ही पल कैमरलैंगो के डेस्क पर रखे फ़ोन की घंटी बजने लगी। कैमरलैंगो ने फ़ोन का स्पीकर ऑन कर दिया। अध्याय अड़तीस। स्पीकर फ़ोन से आ रही आवाज़ में एक रूखापन और संवेदनशून्यता झलक रही थी। साफ जाहिर हो रहा था कि वो व्यक्ति अहंकार से भरा हुआ था। कमरे में मौजूद हर व्यक्ति फ़ोन पर चल रही बात को सुन रहा था। लैंगडन उसकी आवाज़ से अंदाज़ा लगाने की कोशिश कर रहा था कि वो किस देश का हो सकता था। शायद मिडिल ईस्ट का कोई व्यक्ति था ये। एक अजीब से स्टाइल में फ़ोन पर आवाज़ आ रही थी। मैं एक प्राचीन पंथ ब्रदरहुड का संदेशवाहक हूँ। एक ऐसा ब्रदरहुड जिसके खिलाफ आप लोगों ने सदियों से अन्याय किया है। मैं इल्यूमिनाटी का दूत हूँ। तुम क्या चाहते हो? कैमरलैंगो ने पूछा। मैं विज्ञान के लोगों का प्रतिनिधि हूँ। ऐसे लोग जो तुम्हारी तरह प्रश्नों के उत्तर ढूंढ रहे हैं। दो हजार सालों से चर्च ने सत्य की खोज का अधिकार अपने पास रख रखा है। अपने विरोधियों को महाविनाश की धमकी देकर इसने बर्बाद कर दिया है। सत्य को तोड़ मरोड़ कर अपने स्वार्थ के लिए इस्तेमाल किया है। लेकिन अब और नहीं, अब हमारी बारी है। मैं ना ही किसी को ब्लैकमेल कर रहा हूं और ना ही हमारी कोई मांग है। हम लोग इस दिन की प्रतीक्षा सौ सालों से कर रहे थे। आज आधी रात को तुम्हारा ये शहर बर्बाद हो जाएगा। तुम इससे बच नहीं सकते। ओलिवेटी तेजी से फोन की तरफ बढ़ा और बोला, इस शहर में घुस पाना नामुमकिन है। तुम्हारे लिए यहाँ पर विस्फोटक रखना शायद संभव ही नहीं हुआ होगा। तुम झूठी धमकी दे रहे हो। उधर से आवाज आई, तुम एक बेवकूफ स्विस गार्ड हो। क्या तुम्हें इतना भी नहीं पता कि सदियों से इल्यूमिनाटी दुनिया के बड़े बड़े संगठनों में घुस चुके हैं? क्या तुम्हें वाकई ऐसा लगता है कि वेटिकन को कुछ नहीं हो सकता? ओ जीसस! लैंगडन भगवान को याद करने लगा। जरूर इनके साथ कोई अंदर का आदमी मिला हुआ है। ये सबको पता था कि घुसपैठ करना इल्यूमिनाटी की ताकत की एक खास पहचान थी। उन्होंने मेसनों के बीच घुसपैठ की थी, बड़े बड़े बैंकों में की थी और यहाँ तक कि सरकारों में भी उनकी घुसपैठ थी। इसीलिए शायद एक बार चर्चिल ने कहा था कि जिस तरह से इल्यूमिनाटी ब्रिटेन की संसद में घुसे हुए थे, अगर उसी तरह उसके जासूस नाजियों के बीच घुसपैठ कर पाते तो युद्ध शायद एक महीने में ही खत्म हो गया होता। ओलिवेटी अब भी अपनी जिद पर अड़ा हुआ था। तुम हमें गफलत में डालना चाहते हो। तुम्हारी पहुंच इतनी दूर तक नहीं हो सकती। अच्छा, क्या इसलिए क्योंकि तुम्हारे स्विस गार्ड बहुत चौकन्ने हैं? लेकिन अगर वो स्विस गार्ड खुद ही इसमें शामिल हों तो? वो क्या इंसान नहीं है? जरा खुद से ये सवाल पूछकर देखो कि आखिरकार वो डिब्बा तुम्हारे शहर के अंदर आया कैसे?
और तुम्हारे सबसे कीमती चार लोग आज दोपहर से गायब कैसे हो गए? हमारे लोग? तुम कहना क्या चाहते हो? एक, दो, तीन, चार। क्या तुम्हें उनके गायब होने के बारे में अब तक कोई खबर नहीं है? क्या बेवकूफ़ी की बातें कर रहे हो तुम? ओलिवेटी बोलते बोलते अचानक रुक गया। उसकी आंखें ऐसे फैल गईं मानो किसी ने जोर से उसके पेट में मुक्का मारा हो। तो अब घंटी बजी तुम्हारी। क्या मैं उनके नाम भी पढ़कर बताऊं? ये चल क्या रहा है? कैमरलैंगो बेहद हैरान नजर आ रहा था। फोन करने वाला हंस रहा था। समझ गया, यानी तुम्हारे इस गधे ऑफिसर ने अभी तक तुम्हें बताया नहीं है। घोर पाप। लेकिन कोई आश्चर्य की बात नहीं, ऐसे घमंडी लोग अक्सर बेवकूफ़ ही होते हैं। मैं अच्छी तरह से समझ सकता हूं कि तुम्हें यह सूचना देना इसे कितना अपमानजनक लग रहा होगा। तो कैमरलैंगो, जरा अपने इस कमांडर से पूछिए कि क्या आपके सारे कार्डिनल सिस्टीन चैपल में मौजूद हैं? कैमरलैंगो ने जलती निगाहों से ओलिवेटी की तरफ घूरा। वो धीरे से फुसफुसाते हुए बोला, सर, ये सच है कि हमारे चार कार्डिनल अभी तक वहां नहीं पहुंचे हैं, लेकिन इसमें घबराने की कोई बात नहीं है। वो वेटिकन सिटी में ही कहीं होंगे और पूरी तरह से सुरक्षित हैं। कुछ ही घंटे पहले तो आपने उनके साथ चाय पी थी। हम उन्हें ढूंढ रहे हैं और हमें यकीन है कि वो टाइम से पहले वहां पहुंच जाएंगे, लेकिन उनको एक घंटे पहले चर्च में होना चाहिए था, कैमरलैंगो ने कहा। उधर से फोन करने वाले की आवाज़ लगातार सुनाई दे रही थी। आपको इस सूची के नाम सुनकर और भी पक्का यकीन हो जाएगा कैमरलैंगो, ये चारों कार्डिनल हैं। इन चारों कार्डिनल्स में शामिल हैं पेरिस के कार्डिनल लामास, बार्सिलोना के कार्डिनल गुइदेरा, फ्रैंकफर्ट के कार्डिनल एबनर और इटली के कार्डिनल बैजिया। ये शब्द सुनकर कैमरलैंगो की जैसे जान ही निकल गई। वो धम से अपनी कुर्सी पर बैठ गया और बोला, ये हमारे खास लोग हैं, प्रेफराटी हैं। पोप बनने के लिए बैजिया सहित इन चारों की सबसे ज्यादा संभावना है। ये भला कैसे हो सकता है? ये हुआ कैसे? लैंगडन को पोप के चुनाव की आधुनिक शैली के बारे में काफी जानकारी थी, इसीलिए वो कैमरलैंगो के चेहरे पर दिख रही हताशा को समझ सकता था। तकनीकी दृष्टि से आठ साल के अनुभव वाला कोई भी कार्डिनल पोप चुना जा सकता था, लेकिन सिर्फ गिने चुने लोगों को ही इतनी प्रतिष्ठा हासिल थी कि वे चुनाव प्रक्रिया को पार करके दो तिहाई लोगों के बीच पोप के तौर पर चुने जा सकते। इन्हीं चुने हुए लोगों को इटालियन में प्रेफराटी कहते थे और फिलहाल ये चारों ही प्रेफराटी लापता थे। माथे पर से बहता पसीना पहुंचते हुए कैमरलैंगो ने पूछा, तुम इन लोगों के साथ क्या करने वाले हो?
आपको क्या लगता है कि मैं उनके साथ क्या करने वाला हूँ? मैं हसैसिनों की संतान हूँ। प्लीज़ उनको छोड़ दो। क्या ईश्वर के शहर को बर्बाद करने की धमकी देना ही काफ़ी नहीं है तुम्हारे लिए? कार्डिनल्स के बारे में सोचना छोड़ दो कैमरलैंगो, वे अब तुम्हारे हाथ से निकल चुके हैं। हाँ, इतना आश्वासन मैं ज़रूर दे सकता हूँ कि लोग उनकी मौत को याद रखेंगे। लाखों लोग सालों तक याद रखेंगे। यही तो शहीदों का सपना होता है। मैं उनको मीडिया की आंखों का तारा बना दूंगा, एक एक करके। आधी रात तक इल्यूमिनाटी पर सबकी नजरें होंगी। अगर कोई देख ही ना रहा हो तो फिर दुनिया को बदलने से क्या फ़ायदा। सार्वजनिक हत्याओं के खौफ का अपना ही एक नशा होता है, है ना? तुम लोगों ने तो बहुत पहले ही ये बात साबित कर दी थी। चर्च ने अपने विरोधियों को जो खौफनाक सजाएं दी वो आज तक हमारे लोगों को याद है। इनक्विजिशन, टेम्पलार नाइटों को दी जाने वाली प्रताड़नाएं, ईसाई धर्म युद्ध और फिर लापरगा। कैमरलैंगो के चेहरे पर उलझन के भाव दिखाई दिए। लापरगा ये क्या है? लैंगडन के मुंह से खुद ब खुद जवाब निकल पड़ा। ये सन 1688 में हुआ था। चर्च ने चार इल्यूमिनाटी वैज्ञानिकों को सलीब के निशान से दाग दिया था ताकि उनको अपने पापों से मुक्ति मिल सके। फोन पर बात करने वाला व्यक्ति चौंका, ये किसकी आवाज़ है? वहां पर और कौन है? लैंगडन ने जवाब दिया, मेरा नाम जानना ज़रूरी नहीं है। मैं एक प्रोफेसर हूं जिसने तुम्हारे संप्रदाय के इतिहास का अध्ययन किया है। वाह, क्या बात है! ये जानकर खुशी हुई कि आज भी ऐसे लोग हैं जो हमारे ऊपर हुए अत्याचारों को कम से कम याद तो रखते हैं। तुम्हें लापरगा के बारे में और क्या जानकारी है? लैंगडन थोड़ा हिचकिचाते हुए बोला, इसके बारे में मैं बस इतना ही जानता हूँ कि लोहे की गर्म सलाखों से दागे जाने के बाद उन वैज्ञानिकों को मार दिया गया था और उनकी लाशों को Rome के चारों तरफ पब्लिक प्लेसेस पर फेंक दिया गया था ताकि दूसरे वैज्ञानिकों को इल्यूमिनाटी में शामिल होने से डराया जा सके। बिल्कुल ठीक, और इसीलिए हम भी वही करने वाले हैं, जैसे को तैसा। तुम इसे अपने भाइयों की हत्या का प्रतीकात्मक बदला मान सकते हो। तुम्हारे चारों कार्डिनल आज मारे जाएंगे। आज रात आठ बजे से लेकर हर एक घंटे पर एक, आधी रात होते होते पूरी दुनिया के लोग इसका मजा ले रहे होंगे। लैंगडन ने सवाल किया, क्या तुम भी इन चारों लोगों को लोहे की गर्म सलाखों से दाग कर मारना चाहते हो? तुमने वो कहावत तो सुनी ही होगी, हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ।
इतिहास अपने आप को दोहराता है, लेकिन हम ये काम चर्च की तुलना में ज़्यादा नफासत से और ज़्यादा बहादुरी के साथ करेंगे। उन्होंने हमारे भाइयों को चुपचाप मारा था जब आसपास कोई दिखाई नहीं दे रहा था, तब उनकी लाशों को वो चुपचाप कहीं छोड़ आए थे। ये कितना कायरता भरा हुआ था, लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे। तुम कहना क्या चाहते हो कि तुम इन लोगों को सार्वजनिक तौर पर मारोगे? बिल्कुल सही। हालांकि ये इस बात पर निर्भर करता है कि तुम पब्लिक प्लेस किसे कहते हो। मेरे ख्याल से आजकल ज़्यादा लोग तो चर्च जाते नहीं हैं। तुम्हारा मतलब है कि तुम उनको चर्च के अंदर मारने वाले हो? हाँ, और मेरे ख्याल से प्रेस को ये सब बहुत अच्छा लगेगा। ओलिवेटी एक बार फिर से बीच में कूदा। तुम बकवास कर रहे हो। चर्च के अंदर किसी की हत्या करके तुम बच जाओ, ऐसा संभव ही नहीं है। मैं बकवास कर रहा हूं। हम तुम्हारे स्विस गार्ड्स के बीच इस तरह से आते जाते हैं जैसे भूत। तुम्हारे घर के अंदर से चार कार्डिनल्स को लापता कर देना, तुम्हारे सबसे पवित्र पूजा के स्थान पर बीचों बीच एक भयानक विस्फोटक रख देना, ये सब तुम्हें बकवास लगता है? जैसे जैसे ये हत्याएं होंगी और मारे जाने वालों की लाशें मिलेंगी, मीडिया का जमावड़ा बढ़ता जाएगा। आधी रात होते होते पूरी दुनिया को इल्यूमिनाटी के पवित्र मकसद के बारे में पता चल जाएगा। और अगर हम हर चर्च में अपने सिपाही तैनात कर दें तो तुम क्या करोगे? ओलिवेटी ने पूछा। फोन करने वाला जोर से हंस पड़ा। <laughs> मुझे लगता है कि तुम्हारा धर्म इतना बड़ा है कि ये काम तुम्हारे लिए मुश्किल होगा। क्या तुम्हें इतना भी नहीं मालूम कि रोम के अंदर 400 से भी ज्यादा कैथोलिक चर्च हैं और कैथीड्रल, चेपल, एबीज, मठ, ये सब अलग से? नब्बे मिनट के अंदर ये सब कुछ शुरू होने वाला है। हर घंटे में मौत का एक मैथमेटिकल फॉर्मूला। अब मैंने तुम्हें सारी बात बता दी है, बाकी तुम जानो और तुम्हारा काम जाने। अब मैं चलता हूं। लैंगडन ने उसे रोकते हुए कहा, एक मिनट रुको, मुझे ये बताओ कि तुम इन लोगों को किस तरह के निशान से दागने वाले हो। हत्यारा ये सुनकर थोड़ा हैरान नजर आया। मेरे ख्याल से तुम जानते हो कि हम किस तरह के निशान का इस्तेमाल करेंगे, या फिर हो सकता है कि तुम इसमें यकीन ना करते हो। जो भी हो, जल्दी ही सब कुछ पता चल जाएगा। तुम्हें सबूत मिल जाएगा कि सारी प्राचीन कहानियां सच हैं। लैंगडन को लगा जैसे उसका दिमाग सुन्न हो गया हो। वो अच्छी तरह जानता था कि वो आदमी किस बात का दावा कर रहा था। इल्यूमिनाटी की कहानियों में पांच तरह के निशानों की बात आती थी। अब चार तरह के निशान बचे थे। एक से पहले ही Leonardo Vetra की हत्या की जा चुकी थी और फिर चार कार्डिनल भी गायब थे, यानी चार कार्डिनल और चार ही निशान। कैमरलैंगो ने थोड़े सख्त स्वर में कहा, मैंने शपथ ले रखी है कि आज की रात एक नए पोप का चुनाव पूरा होगा। हत्यारे की आवाज आई, मिस्टर कैमरलैंगो, दुनिया को एक नए पोप की ज़रूरत नहीं है। आज आधी रात के बाद यहाँ सिर्फ खंडरों के अलावा और कुछ नहीं बचेगा। यूं समझ लो कि कैथोलिक चर्च का विनाश हो चुका है। धरती पर तुम लोगों का अंत आ चुका है। कैमरलैंगो अब उदास दिखाई देने लगा। तुम गलत रास्ते पर हो। चर्च ईंट पत्थर से बढ़कर कुछ होता है। तुम दो हज़ार साल पुराने धर्म को ऐसे समाप्त नहीं कर सकते। अगर वेटिकन सिटी ना भी रही तो भी कैथोलिक चर्च का अस्तित्व बना रहेगा। आहा हा, कितना गंदा झूठ। ये हम दोनों को पता है कैमरलैंगो कि सच्चाई क्या है। मैं तुम्हें बताता हूँ, इस वेटिकन सिटी को इस तरह चारों तरफ मोटी मोटी दीवारों से घेर कर भला क्यों रखा गया है? वो इसलिए क्योंकि इसकी आधी से ज्यादा संपत्ति इन्हीं दीवारों के बीच में है। दुर्लभ कलाकृतियां, मूर्तियां, बहुमूल्य जवाहरात, अनमोल किताबें, सोने चांदी के बड़े बड़े भंडार और बेशुमार जमीन जायदाद, ये सब कुछ वेटिकन बैंक के खजाने में रखा है। इन सब चीज़ों की कीमत पचास अरब डॉलर से कम किसी भी हाल में नहीं होगी। तुम लोग इस विशाल खजाने के ऊपर कुंडली मारकर बैठे हो और कल ये सब कुछ खाक में मिल जाएगा। तुम दिवालिया हो चुके होगे और ये बात तो तुम अच्छी तरह जानते होंगे कि पादरी पुजारी भी फोकट में काम नहीं करते। ये बात इतनी सच थी कि ओलिवेटी और कैमरलैंगो दोनों का चेहरा सफ़ेद पड़ गया। लैंगडन को समझ में नहीं आ रहा था कि कौन सी बात ज़्यादा हैरानी में डालने वाली थी, कि कैथोलिक चर्च के पास इतना पैसा था या फिर इल्यूमिनाटी को ये सारी बातें पता थीं। कैमरलैंगो ने एक गहरी सांस लेकर कहा, पैसा नहीं, चर्च की ताकत है आस्था। हा, एक और झूठ। पिछले साल तुमने दुनिया भर में अपने लड़खड़ाते हुए चर्चों को संभालने के लिए 18 करोड़ डॉलर खर्च किए हैं। चर्च में आने वाले लोगों की संख्या में इतनी कमी आज तक नहीं आई जितनी फिलहाल में आई है। पिछले 10 सालों की तुलना में छियालीस प्रतिशत कम। चंदे की रकम आधी भी नहीं बची है। सेमिनरी में आने वाले लोग लगातार कम होते जा रहे हैं। लेकिन तुम ये बात मानोगे नहीं कि तुम्हारा चर्च आखिरी सांसें गिन रहा है। ओलिवेटी अब तक परिस्थिति को पूरी तरह से समझ चुका था। वो किसी भी तरह इस मुसीबत से बाहर निकलने का रास्ता ढूंढ रहा था। आगे बढ़कर उसने कहा, और अगर उस सोने चांदी का एक हिस्सा तुम्हारे मकसद के काम आ जाए तो कैसा रहेगा? हत्यारे की तीखी आवाज उभरी, हमारा अपमान मत करो। हमारे पास इतना पैसा है जितना तुम सोच भी नहीं सकते। कैमरलैंगो ने विषय बदलने के लिए कहा, मैं तुमसे विनती करता हूं, प्लीज उनको छोड़ दो, वो बुजुर्ग लोग हैं। फोन करने वाले ने फिर से ठहाका लगाया। वो कुंवारी कन्याओं की बलि के जैसे हैं।
अच्छा, मुझे ये बताओ कि क्या तुम्हें वाकई लगता है कि वो कुंवारे हैं? मरने के समय क्या वो नन्हे मेमने मिमियाएंगे? मैं मैं विज्ञान की वेदी पर कुंवारों की बलि, इससे बढ़कर अच्छी बात भला और क्या हो सकती है? कैमरलैंगो कुछ देर तक चुप रहा, फिर बोला, वे आस्थावान लोग हैं, ईश्वर में आस्था रखने वाले। वो मरने से नहीं डरते। हा, Leonardo Vetra भी आस्थावान व्यक्ति था और इसके बावजूद कल रात मैंने उसकी आंखों में खौफ देखा था, एक भयानक खौफ। विटोरिया अब तक चुप खड़ी थी। ये बात सुनते ही वो उछलकर अपनी कुर्सी से खड़ी हो गई और बोली, यू बास्टर्ड, वो मेरा बाप था। फोन के स्पीकर से खड़खड़ाने की आवाज आई। तुम्हारा बाप? ये क्या हो रहा है? वेट्रा की बेटी? अगर तुम वाकई उसकी बेटी हो तब तो तुम्हें पता होना चाहिए कि मरते वक्त तुम्हारा बाप कैसे एक बच्चे की तरह रो रहा था, बिल्कुल दयनीय तरीके से। विटोरिया चक्कर खा रही थी। उन शब्दों ने मानो उसे एक जोर का धक्का दिया। लैंगडन उसे थामने के लिए आगे बढ़ा, लेकिन वो खुद ही संभल गई और उसने फोन पर अपनी काली गहरी आंखें जमा दी। मैं कसम खाती हूँ, आज की रात बीतने से पहले मैं तुम्हें ढूंढ निकालूंगी, और जब मैं तुम्हें ढूंढ निकालूंगी। फोन करने वाला उसकी बात के पूरा होने से पहले ही बड़े भद्दे तरीके से हंसा। ओहो, ये तो जंगली बिल्ली लगती है और मुझे जंगली बिल्लियां बहुत पसंद हैं। हो सकता है रात बीतने से पहले मैं ही तुम्हें ढूंढ लूं, और जब तुम मुझे मिलोगी तो। इतना कहकर उसने फोन काट दिया। अध्याय उनतालीस। सिस्टीन चेपल के भीतर थोड़ा अफरा तफरी जैसा माहौल था। सम्मेलन 20 मिनट में शुरू होने वाला था और चार लापता कार्डिनल्स का अभी तक कोई अता पता नहीं था। लोग पहले तो धीरे धीरे कानाफूसी कर रहे थे, लेकिन अब ये सिलसिला जोर शोर से हो रही शिकायतों में बदल चुका था। मोटाटी कल्पना भी नहीं कर पा रहा था कि वे कार्डिनल कहाँ गुम हो गए हैं। घबराए हुए एक कार्डिनल ने उसके कंधे पर थपकी देते हुए पूछा, आपको तो पता होगा कि वे लोग कहाँ हैं? मोटाटी ने ये दिखाने की कोशिश की कि वो बहुत ज़्यादा चिंतित नहीं है। शायद वे लोग अब भी कैमरलैंगो के साथ होंगे। कार्डिनल ने अविश्वास से कंधे झटकते हुए कहा, इस टाइम ये तो परंपरा के बिल्कुल खिलाफ होगा। हो सकता है कि कैमरलैंगो को समय का अंदाजा ही ना रहा हो। मोटाटी अच्छी तरह जानता था कि ऐसा संभव नहीं, लेकिन उसने कोई जवाब नहीं दिया। वो अच्छी तरह जानता था कि ज़्यादातर कार्डिनल कैमरलैंगो को महत्व नहीं देते थे। उनको लगता था कि उसकी उम्र बहुत कम थी और वो पोप के इतना करीबी होने के लायक नहीं था। लेकिन मोर्टाटी खुद उस लड़के का काफ़ी बड़ा प्रशंसक था।
वो मन ही मन स्वर्गवासी पोप की तारीफ करता था कि उन्होंने अपने सहयोगी के तौर पर उसे नियुक्त किया था। कैमरलैंगो की आंखों में झांकने पर मोर्टाटी को सिर्फ और सिर्फ आस्था दिखाई देती थी। वो हमेशा चर्च और आस्था को टुच्ची राजनीति से ऊपर रखता था। वो वाकई ईश्वर में श्रद्धा रखने वाला व्यक्ति था। अपने पूरे कार्यकाल के दौरान कैमरलैंगो की अटूट भक्ति की दास्तान एक मिथक के रूप में याद की जाती थी। कई लोग इसे उसके बचपन में घटी एक चमत्कारी घटना का परिणाम मानते थे। ये एक ऐसी घटना थी जो किसी भी इंसान के दिमाग पर स्थायी छाप छोड़ सकती थी। मोर्टाटी जानता था कि कैमरलैंगो अपने बुढ़ापे में कभी पोप नहीं बन पाएगा। पोप बनने के लिए एक तरह की राजनीतिक महत्वाकांक्षा की ज़रूरत होती है, जिसकी इस युवा कैमरलैंगो में बहुत कमी थी। पोप ने उसे कई बार अच्छी जगहों पर पादरी बनने का प्रस्ताव दिया था, लेकिन उसने कभी उसे स्वीकार नहीं किया। वो कहता था कि वो साधारण हैसियत में रहकर ही चर्च की सेवा करना चाहता है। कार्डिनल ने दोबारा उसके कंधे पर थपकी देते हुए कहा, लेकिन अब क्या होगा? सम्मेलन का काम कैसे शुरू होगा? मोर्टाटी ने एक गहरी सांस ली और बोला, अब हम और कर भी क्या सकते हैं, बस ईश्वर पर विश्वास रखेंगे और अपना काम करेंगे। अध्याय चालीस। अपनी कुर्सी के पास खड़ा कैमरलैंगो ओलिवेटी को कह रहा था, फिलहाल हमारे सामने कई जिम्मेदारियां हैं। उस डिवाइस को खोजना, लापता कार्डिनल्स और उनका अपहरण करने वाले लोगों का पता लगाना, ये सब काम तो हमें करने ही हैं, लेकिन सबसे पहले हमें इन बाकी बचे कार्डिनल्स को सुरक्षित जगह पर ले जाना होगा। इंसान की जान की कीमत सबसे ज़्यादा है और ये लोग इस चर्च के आधार स्तंभ हैं। क्या आप ये कह रहे हैं कि हमें कॉन्क्लेव को पोस्टपोन करना होगा? हाँ, मैं यही कह रहा हूँ। और इसके अलावा हमारे पास चारा भी क्या है? और नए पोप के चुनाव के बारे में आपकी जिम्मेदारी का क्या होगा? ओलिवेटी ने पूछा। कैमरलैंगो ने एक गहरी सांस लेते हुए कहा, महामहिम पोप ने मुझसे एक बार कहा था कि पोप हमेशा दो दुनियाओं के बीच में पिसता रहता है, असली दुनिया और दैवी दुनिया। उन्होंने चेतावनी दी थी कि जो चर्च असलियत की अनदेखी करेगा वो दैवी सुख का आनंद उठाने के लिए जिंदा नहीं बचेगा। आज हमें असली दुनिया का सामना करना है, इसे नज़रअंदाज करना बेवकूफ़ी होगी। अहंकार और परंपरा के नाम पर हम जो सामने दिखाई दे रहा है उसे नहीं छोड़ सकते। ओलिवेटी ने अपना सिर हिलाया और बोला, आपने बिल्कुल सही कहा कैमरलैंगो, मैंने आपको कम करके आंका था, इसके लिए मुझे माफ़ कीजिएगा। लेकिन मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहूँगा कि आपकी अंतरात्मा की आवाज़ बेहद मूल्यवान तो हो सकती है, लेकिन फ़िलहाल उसके परिणाम खतरनाक साबित होंगे। कार्डिनल्स को सिस्टीन चैपल से बाहर निकालने की योजना इन परिस्थितियों के हिसाब से सबसे खराब ऑप्शन है। तो फिर तुम्हारी क्या सलाह है?
कैमरलैंगो ने पूछा। मेरे ख्याल से हमें अभी कार्डिनल्स को कुछ नहीं बताना चाहिए। हम चैपल को सील कर देते हैं। ऐसा करने से हमें दूसरे ऑप्शंस को आजमाने के लिए वक्त मिल जाएगा। तुम्हारे कहने का मतलब है कि हम सारे कार्डिनल्स को एक टाइम बम के ऊपर बैठा छोड़ दें? सिर्फ कुछ देर के लिए सर। बाद में अगर ज़रूरत हुई तो हम उन्हें बाहर निकालने का इंतज़ाम भी करेंगे। कैमरलैंगो ने सिर हिलाया और बोला, पोप के चुनाव को शुरू होने से पहले ही पोस्टपोन कर देना एक अलग बात है, लेकिन एक बार दरवाज़ा बंद होने के बाद फिर कुछ नहीं किया जा सकेगा, ओलिवेटी ने बिना घबराए कहा। लेकिन सर, आप ये देखिए कि एक सौ पैंसठ कार्डिनल्स को बिना किसी तैयारी और सिक्योरिटी के रोम के अंदर ले जाना बहुत बड़ी बेवकूफ़ी होगी। बूढ़े इंसान इसकी वजह से घबराहट और अफरा तफरी के शिकार हो सकते हैं। सीधे सीधे शब्दों में कहूँ तो अगर मान लीजिए घबराहट के कारण किसी को दौरा पड़ गया तो वे सभी काफ़ी बुजुर्ग लोग हैं। और वैसे भी सिस्टीन चैपल एक तरह का किला है। ये इमारत इस तरह से बनाई गई है कि ये मिसाइल तक के हमले को झेल सकती है। और आज ही हमने सिक्योरिटी के लिहाज से चर्च के चप्पे चप्पे को छान मारा है। चर्च के अंदर कोई खतरा नहीं है, ये बिल्कुल सुरक्षित है। और मुझे पक्का यकीन है कि एंटी मैटर भी उसके अंदर नहीं होगा। इसलिए उन लोगों के लिए फ़िलहाल इससे ज़्यादा सेफ जगह और कोई नहीं हो सकती। अगर ज़रूरत पड़ी तो हम बाद में इमरजेंसी के रूप में इन्हें बाहर निकालने के बारे में सोच सकते हैं। फ़िलहाल हमें अपनी पूरी ताकत इस बात में लगानी चाहिए कि एंटी मैटर को कैसे ढूंढा जाए। इसके लिए सबसे पहले मुझे अपने स्पेशलिस्ट से बात करनी होगी। हो सकता है कि अगर हम वेटिकन सिटी की लाइट बंद कर दें तो हम परिवेश में फैले हुए रेडियो फ्रीक्वेंसी को समाप्त कर पाएं। ऐसा करने से उस डिब्बे की मैग्नेटिक फील्ड की रीडिंग लेना हमारे लिए आसान हो जाएगा। विटोरिया ओलिवेटी की इस बात से थोड़ा हैरान भी हुई और प्रभावित भी। तुम वेटिकन सिटी को ब्लैकआउट करना चाहते हो? उसने पूछा। हाँ, मेरे ख्याल से। मुझे पता नहीं कि इसका कोई फ़ायदा होगा या नहीं, लेकिन मेरे ख्याल से हमें इस बात पर विचार ज़रूर करना चाहिए। लेकिन कार्डिनल्स को ये नहीं लगेगा कि ये क्या हो रहा है? ओलिवेटी ने ना में सिर हिलाया और बोला, ये सम्मेलन असल में कैंडल लाइट में आयोजित किए जाते हैं। उनको कभी पता भी नहीं चलेगा कि बाहर क्या हो रहा है। कॉन्क्लेव समाप्त होने के बाद मैं शहर की सरहद पर कुछ गार्ड्स को छोड़कर बाकी सारे लोगों को तलाश में लगा दूंगा। पाँच घंटे में सौ लोग काफ़ी बड़े इलाके को छान मारेंगे। लेकिन हमारे पास पाँच नहीं, सिर्फ चार घंटे हैं, विटोरिया ने उसे समझाते हुए कहा। हमें वो डिब्बा वापस लेकर CERN भी जाना होगा। अगर बैटरी को चार्ज नहीं किया गया तो हम विस्फोट को नहीं रोक पाएंगे। लेकिन क्या यहाँ पर रिचार्ज करना संभव नहीं है? ओलिवेटी ने पूछा। नहीं, चार्ज करने की प्रक्रिया बहुत ही जटिल है। अगर ये संभव होता तो मैं चार्जर यहाँ लेकर ही आती। ओह, तो फिर तो हमारे पास चार घंटे ही बचे हैं।
लेकिन फिर भी घबराने से कभी कोई फ़ायदा नहीं होता। मिस्टर कैमरलैंगो, आपके पास दस मिनट का समय है। आप चर्च जाकर कॉन्क्लेव को शुरू करवाइए। इस बीच मेरे लोगों को तैयारी के लिए थोड़ा वक्त मिल जाएगा। कैमरलैंगो के चेहरे पर परेशानी नजर आ रही थी। लेकिन वो लोग उन चार कार्डिनल्स के बारे में भी तो पूछेंगे, खासकर बैजिया के बारे में कि वो लोग कहाँ हैं। उसके लिए आपको कोई विकल्प सोचना पड़ेगा सर। आप कह सकते हैं कि उन्होंने चाय के साथ कुछ ऐसा खाया जो उन्हें पचा नहीं। सिस्टीन चेपल के क्रॉस के सामने खड़े होकर मैं कार्डिनल्स से झूठ बोलूं? ये उन्हीं की सेफ्टी के लिए है सर। आपका काम है शांति बनाए रखना। बैजिया और दूसरे कार्डिनल्स की बात पर अभी हमारा कोई भी वश नहीं है। सबकी भलाई इसी में है कि हम अभी उनके बारे में सोचें ही नहीं। फौज की भाषा में इसे ट्राइएज कहते हैं। अगर इस पूरी दुनिया में उन लोगों को ढूंढने का कोई भी उपाय मौजूद होता तो मैं इस काम के लिए अपनी जान तक देने को तैयार हूँ। लेकिन हम सब जानते हैं कि फ़िलहाल ये काम हमारे बस में नहीं है। अंतरात्मा की शांति के नाम पर बेवजह अपना कीमती समय बर्बाद करने से कोई फ़ायदा नहीं है। अचानक विटोरिया ने कहा, लेकिन अगर हम कातिल को पकड़ लें तो क्या आप उससे बात उगलवा सकते हैं? कातिल ये अच्छी तरह जानता है कि वो एंटी मैटर कहाँ है और साथ ही लापता कार्डिनल्स कहाँ हैं। अगर हम उसका पता लगा लें तो हमारी सारी समस्याएं एक साथ सुलझ जाएंगी। ओलिवेटी ने नाक भौं सिकोड़ते हुए कहा, और ऐसा करके उनके हाथों की कठपुतली बन जाएं। मेरा यकीन मानिए मिस, वेटिकन सिटी की सारी सिक्योरिटी को हटाकर हम सैकड़ों चर्चों को उनकी मर्जी पर छोड़ दें। इल्यूमिनाटी भी यही सोच रहे हैं कि हम ऐसा ही करेंगे। बात सबकी समझ में आ गई। अच्छा, रोम की पुलिस का इस्तेमाल करने के बारे में आपकी क्या राय है? कैमरलैंगो ने पूछा। हम पूरे शहर को इस बारे में आगाह कर सकते हैं और कार्डिनल्स को ढूंढने में उनकी मदद ले सकते हैं। इससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, ओलिवेटी ने कहा। आप तो जानते ही हैं कि वे लोग हमारे बारे में क्या सोचते हैं। उनसे हमें सिर्फ आधी अधूरी मदद मिलेगी, वो भी अनमने तरीके से। और इसकी बजाय वे लोग हमारे इस संकट के बारे में पूरी दुनिया के मीडिया के सामने ढिंढोरा पीटेंगे। वैसे भी हमें जल्दी ही मीडिया से भी निपटने की तैयारी करनी है। क्या हम सही तरीके से सोचकर उन लापता कार्डिनल्स के बारे में कुछ नहीं कर सकते, कमांडर? ओलिवेटी ने कैमरलैंगो की आंखों में आंखें डालकर देखा और फिर बोला, देखिए सर, हम सिर्फ सेंट फ्रांसिस की प्रार्थना कर सकते हैं। आपको याद ही होगी वो प्रार्थना, भगवान हमें उन चीज़ों को बर्दाश्त करने की ताकत दें जिन्हें बदलना हमारे लिए संभव नहीं है। आप मेरा यकीन मानिए सर, ये ठीक वैसी ही परिस्थिति है। इतना कहकर ओलिवेटी बाहर चला गया। अध्याय इकतालीस। लंदन के पिकाडली सर्कस स्थित बीबीसी के मुख्य ऑफिस में फ़ोन की घंटी बजी। जूनियर एडिटर ने फ़ोन उठाया। फ़ोन पर कोई व्यक्ति भारी आवाज़ में बोल रहा था, मैं आपको एक ताज़ा खबर देना चाहता हूँ।
शायद आपके नेटवर्क को इस खबर में इंटरेस्ट हो। एडिटर ने कागज़ कलम उठाया और बोली, हाँ बताइए, कौन सी खबर? पोप के इलेक्शन के बारे में। क्या रोम में इस खबर की कवरेज के लिए आपकी टेलीविज़न टीम गई हुई है? मुझे सीधे उन्हीं से बात करनी है। आप मुझे उनका नंबर दीजिए प्लीज़। माफ़ कीजिएगा, लेकिन मैं इस बारे में जाने समझे बिना आपको उनका फ़ोन नंबर नहीं दे सकती। कॉन्क्लेव के ऊपर कुछ खतरा है, इससे ज़्यादा मैं आपको कुछ नहीं बता सकता। आपका नाम? उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। इस दावे का कोई सबूत? वो भी मैं आपको नहीं दे सकता, उन्हें ही दूंगा। हमारे नियमों के अनुसार हम इस तरह से अपने रिपोर्टर्स का नंबर किसी अनजान आदमी को नहीं देते। कोई बात नहीं, मैं दूसरे नेटवर्क को फ़ोन कर लेता हूँ। आपके वक्त के लिए धन्यवाद। Good bye. अरे एक मिनट रुकिए। अपने अनुभव से जूनियर एडिटर जानती थी कि अगर वाकई ये कोई काम की खबर हुई और उसका चैनल इस बात से चूक गया तो उन्हें कितना बड़ा नुकसान हो सकता था। उसने अपने कंप्यूटर पर कुछ बटन दबाए और वेटिकन गए हुए रिपोर्टर का नाम ढूंढा। बीबीसी ने हाल ही में इस रिपोर्टर को सनसनीखेज खबरें छापने वाले टैबलॉइड से बहाल किया था। उसे बीबीसी के कुछ मामूली किस्म की खबरों के कवरेज का काम दिया गया था। एडिटोरियल विभाग की नज़र में वो सबसे नीचे के पायदान पर माना जाता था। अपने 10 सेकंड के वीडियो स्पॉट को रिकॉर्ड करने के लिए रात भर इंतज़ार करते करते वो शायद अब तक बोर हो चुका होगा। एडिटर ने उस रिपोर्टर का नंबर नोट किया और फिर फ़ोन करने वाले व्यक्ति को वो नंबर लिखवा दिया। अध्याय बयालीस। ओलिवेटी अपना काम करने के लिए जा चुका था और विटोरिया और कैमरलैंगो परिस्थितियों के बारे में विचार विमर्श कर रहे थे। दोनों ही बुरी तरह परेशान थे और किसी को समझ नहीं आ रहा था कि क्या किया जाए। लैंगडन के सिर में तेज दर्द हो रहा था। वो विटोरिया और कैमरलैंगो को देख रहा था, लेकिन उसकी आंखों के सामने घिनौनी तस्वीरें घूम रही थीं। धमाके, मीडिया के लोगों का जमावड़ा, कैमरों के चालू होने की आवाज़ें, चार लाशें जिन पर अलग अलग निशान गुदे हुए थे, शैतान, लूसीफर, रोशनी लाने वाला सेटन। उसने सिर को झटक कर इन डरावनी तस्वीरों को अपने दिमाग से हटाने की कोशिश की। ये एक सोची समझी हुई दहशतगर्दी और अव्यवस्था थी। वो रेडक्लिफ में अपने द्वारा आयोजित एक सेमिनार के बारे में सोचने लगा। उस समय वो प्राचीन रोम के सैनिकों के बीच प्रचलित सांकेतिक व्यवस्था पर काम कर रहा था। उस समय के बाद आज तक उसने ऐसे आतंकी नहीं देखे थे। उसने लेक्चर देते हुए विद्यार्थियों से सवाल पूछा था, आतंकवाद का सिर्फ एक ही मकसद होता है, बताइए कौन सा? एक छात्र ने जवाब दिया, निरपराध लोगों की हत्या।
गलत। मौत तो आतंकवाद का एक छोटा सा परिणाम भर है। तो फिर शक्ति का प्रदर्शन? बिल्कुल नहीं, ये तो सबसे कमज़ोर तर्क है, एक दूसरे विद्यार्थी ने कहा। लोगों के दिलों में खौफ पैदा करना? बिल्कुल सही। आतंकवाद का सिर्फ यही एक उद्देश्य होता है कि डर और भय का माहौल पैदा किया जाए। इसकी वजह से शासन और व्यवस्था में लोगों का भरोसा कम हो जाता है, दुश्मन अंदर से कमज़ोर हो जाता है और लोगों के बीच अशांति फैल जाती है। लैंगडन कल्पना कर रहा था कि दुनिया भर के ईसाइयों को कैसा लगेगा जब चार कार्डिनल्स की लाशों को कुत्तों की तरह क्षत विक्षत करके फेंक दिया जाएगा। हर इंसान के मन में यही सवाल उठेगा कि अगर इतने बड़े पादरियों की रक्षा शैतान से नहीं हो पाई तो हमारे जैसे दूसरे लोगों की तो बात ही क्या है। इन्हीं के साथ हत्यारे की आवाज़ें भी लैंगडन के कानों में गूंज रही थीं। आधी रात के समय एक के बाद एक होने वाली मौतें, विज्ञान की बलिवेदी पर दी जाने वाली पवित्र बलि, और अचानक जैसे रोशनी की एक किरण चमकी। लैंगडन के दिमाग में घूम रहा शोर बंद हो गया, ठीक वैसे ही जैसे गोली चलते ही लोगों की भीड़ छंट जाती है। वो धम से कुर्सी पर नीचे बैठ गया। विटोरिया और कैमरलैंगो ने चौंक कर उसकी तरफ देखा। लैंगडन फुसफुसाते हुए बोला, उफ, मैं ये देख नहीं पाया। ये ठीक मेरी आंखों के सामने हुआ था और फिर भी मुझे समझ नहीं आया। क्या नहीं देख पाए? लैंगडन बिना कोई जवाब दिए कैमरलैंगो की तरफ मुड़ा। फादर, मैं पिछले तीन साल से वेटिकन के आर्काइव्स में जाने की परमिशन मांग रहा हूँ। मुझे सात बार इसके लिए मना किया जा चुका है, लेकिन मुझे लगता है कि मुझे वहां जाने की इजाज़त तुरंत दी जाए। मुमकिन है कि मैं पता कर पाऊं कि चार लापता कार्डिनल्स को कहाँ मारा जाने वाला है। विटोरिया की समझ में कुछ नहीं आया। कैमरलैंगो भी परेशान नजर आए। उन्हें लग रहा था कि लैंगडन उनके साथ कोई भद्दा मजाक कर रहा है। आपको ये लगता है कि मैं आपकी इस बात पर यकीन कर लूंगा कि ये सूचना हमारे आर्काइव्स में रखी है? देखिए फादर, मैं ये वादा तो नहीं कर सकता कि मैं समय रहते ये जानकारी इकट्ठा कर पाऊंगा या नहीं, लेकिन अगर मुझे अंदर जाने की इजाज़त मिल जाए तो बहुत संभावना है कि मैं इस बात का पता लगा लूं। मिस्टर लैंगडन, मुझे चार मिनट में सिस्टीन चेपल पहुंचना है। आर्काइव्स वेटिकन सिटी के दूसरे सिरे पर हैं और वैसे भी वहां इसके बारे में कोई सुराग भला कैसे मिल सकता है? देखिए, अगर मैं ये बात आपको समझाने बैठूंगा तो पूरा वक्त यहीं बीत जाएगा और इतना वक्त हमारे पास नहीं है। अगर मेरी बात सही निकली तो हम इस सूचना का इस्तेमाल हसैसिन को पकड़ने में कर सकते हैं। फिर हमें एंटीमैटर का पता लगाने में भी मुश्किल नहीं होगी। कैमरलैंगो उसे इस तरह से देख रहे थे मानो चाहकर भी इस बात पर यकीन न कर पा रहे हों। आप जानते हैं ईसाई धर्म के सबसे पवित्र दस्तावेज उस आर्काइव में रखे हैं। वो इतने कीमती और महत्वपूर्ण हैं कि मुझे भी उनको देखने का अधिकार नहीं है। हाँ, मैं जानता हूँ। वहां जाने की परमिशन तभी मिल सकती है मिस्टर लैंगडन, जब आर्काइव के सेक्रेटरी और वेटिकन की लाइब्रेरी के अधिकारियों का बोर्ड इसकी लिखित परमिशन दें। एक और भी रास्ता होता है, पोप की अनुमति से भी ये काम किया जा सकता है और जहां तक मुझे मालूम है पोप की परमिशन इसी ऑफिस से मिलती है। आज की रात पोप के काम का जिम्मा आपके पास है। परिस्थितियों को देखते हुए आप इस बात की परमिशन देने का अधिकार रखते हैं। क्या आपको वाकई लगता है कि वो दस्तावेज वहां पर हैं और उन दस्तावेजों के आधार पर हम उन चार कार्डिनल्स का पता लगा पाएंगे? अगर वाकई ऐसा है तो आज की रात मैं चर्च की रक्षा के लिए अपनी जान की बाजी तक लगाने के लिए तैयार हूँ, कैमरलैंगो ने कहा। अगर मुझे इस बात का यकीन नहीं होता फादर, तो मैं बार बार वहां जाने की इजाज़त नहीं मांगता। तो फिर ठीक है, लाइब्रेरी का एक आदमी आर्काइव में जाने वाले व्यक्ति के साथ हमेशा रहता है, लेकिन आज की रात लाइब्रेरी में काम करने वाले सभी लोग वापस जा चुके हैं। आप वहां बेरोक टोक जाने के लिए इजाज़त मांग रहे हैं। इस तरह अकेले जाने की इजाज़त तो हमारे कार्डिनल्स को भी नहीं होती। मैं आपकी इस बहुमूल्य धरोहर को पूरे आदर और सावधानी के साथ देखूंगा। आपकी लाइब्रेरी के अधिकारियों को इस बात का ज़रा सा भी अंदाज़ा नहीं होगा कि मैं उसके अंदर गया था। दूर से सेंट पीटर्स चर्च के घंटे की आवाज़ सुनाई दे रही थी। कैमरलैंगो ने बेचैनी से अपनी घड़ी की तरफ देखा और बोला, अब मैं रुक नहीं सकता, मुझे जाना ही होगा। आर्काइव में एक स्विस गार्ड आपसे मिलेगा। मैं आपके ऊपर भरोसा कर रहा हूं मिस्टर लैंगडन। मेरे इस भरोसे की लाज रखिएगा। जो चीज़ आप चाहते हैं मैं चाहता हूं कि वो जल्द से जल्द आपको हासिल हो जाए। लैंगडन ने कोई जवाब नहीं दिया। उसकी आंखें बुरी तरह चमक रही थीं। अध्याय तैतालीस। वेटिकन के गुप्त आर्काइव बोर्जिया के आंगन के आखिरी छोर पर बने हैं, जो सेंटा एना के दरवाजे के ठीक सामने पहाड़ी पर हैं। इस आर्काइव में बीस हजार से भी ज़्यादा दस्तावेज हैं। ऐसा कहा जाता है कि इसमें लियोनार्दो दा विंची की लापता डायरियां और पवित्र बाइबल की अप्रकाशित प्रतियां भी रखी हुई हैं। लैंगडन और विटोरिया तेज कदमों से आर्काइव की तरफ बढ़े चले जा रहे थे। क्या आप मुझे बताएंगे कि आप किस चीज़ की तलाश कर रहे हैं रॉबर्ट? एक छोटी सी किताब जिसे लिखने वाले का नाम है गैलीलियो। विटोरिया को हैरानी हुई। आप मजाक कर रहे हैं? ऐसा क्या है इस किताब में? इसके अंदर एक चीज़ है जिसे एल सिग्नो कहते हैं, यानी निशान। किस चीज़ का निशान? एक गुप्त जगह का। गैलीलियो के इल्यूमिनाटी वेटिकन से अपनी रक्षा करना चाहते थे और इसके लिए उन्होंने आपस में मिलने के लिए यहीं रोम में एक बहुत ही गुप्त जगह चुनी थी। इसको वो चर्च ऑफ इल्यूमिनेशन कहते थे।
शैतानी से भरी जगह का नाम चर्च रखना बड़े ही हिम्मत का काम है, विटोरिया ने कहा। लैंगडन ने सिर हिलाया और बोला, गैलीलियो के इल्यूमिनाटी किसी भी तरह से शैतान नहीं थे। वे लोग वैज्ञानिक और विद्वान लोग थे जो पुनर्जागरण काल में बहुत श्रद्धा रखते थे। उनके लिए मिलने की एक गुप्त जगह बनाना सिर्फ इसलिए ज़रूरी था क्योंकि वे उन टॉपिक्स पर सुरक्षित तरीके से बात करना चाहते थे जिनकी चर्च इजाज़त नहीं देता था। हम लोग ये तो जानते हैं कि वो किसी गुप्त जगह पर मिलते थे, लेकिन आज तक ये किसी को नहीं पता कि वो गुप्त जगह असल में है कहाँ। दरअसल इल्यूमिनाटी लोग अपने लोगों के अलावा किसी को भी उस जगह के बारे में नहीं बताते थे और इसी कारण से वे सदियों तक सुरक्षित रह पाए। लेकिन इसके चलते नए लोगों को अपने ग्रुप में शामिल करने में भी उन्हें मुश्किलें आती थीं। सन 1630 के आसपास जब गैलीलियो के इस ब्रदरहुड के बारे में लोगों को पता लगना शुरू हो गया तो दुनिया भर के वैज्ञानिक चुपचाप तीर्थ यात्रा की तरह रोम आने लगे। उनके मन में ये उम्मीद होती थी कि उन्हें भी इल्यूमिनाटी में जगह मिल जाएगी, जिसके कारण वे गैलीलियो के टेलीस्कोप को देख पाएंगे और उसके विचार सुन पाएंगे। लेकिन दुर्भाग्य से इल्यूमिनाटी की गोपनीयता के कारण रोम आने वाले उन लोगों को पता ही नहीं चल पाता था कि उनको मीटिंग के लिए कहाँ जाना है या किन लोगों से बात करना सुरक्षित रहेगा। अपना अस्तित्व बनाए रखने के लिए इल्यूमिनाटी के लिए भी नए लोगों को शामिल करना ज़रूरी था, लेकिन वो हर किसी को अपना पता ठिकाना बताने का खतरा भी मोल नहीं ले सकते थे। विटोरिया के चेहरे पर खींच दिखाई दे रही थी। लगता है ये एक ऐसी सिचुएशन थी जिसका कोई समाधान ही नहीं था। तो फिर इसके लिए उन्होंने क्या किया? वो लोग ऐसे वैसे लोग नहीं थे, वैज्ञानिक थे, पढ़े लिखे थे। उन्होंने समस्या को समझा और फिर उसका समाधान भी निकाला, और एक बहुत ही बेहतरीन समाधान जो हर तरह से लाजवाब था। इल्यूमिनाटी ने अपने ढंग का एक अनोखा नक्शा बनाया जो वैज्ञानिकों को उनकी इस गुप्त जगह पर पहुंचने में मदद करता था। नक्शा, ये तो लापरवाही की बात हुई। अगर वो नक्शा किसी गलत आदमी के हाथों में पड़ जाता तो? ऐसा होना संभव ही नहीं था। उस नक्शे की कहीं कोई कॉपी थी ही नहीं। वो किसी कागज़ पर बनाया गया नक्शा नहीं था। ये बहुत ही विशाल नक्शा था, पूरे शहर में फैली प्रकाश की एक लाइन के जैसा, यानी जैसे पगडंडियों पर बने तीर के निशान वैसे। एक तरीके से कह सकते हैं कि हाँ, लेकिन इस काम को बड़ी ही बारीकी से किया गया था। इस नक्शे को बनाने के लिए शहर के अलग-अलग जगहों पर बड़ी ही सावधानी से छिपाए गए कुछ संकेत बनाए गए थे। एक निशान से दूसरे निशान पर और फिर ऐसे ही आगे बढ़ते हुए व्यक्ति इल्यूमिनाटी की गोपनीय जगह पर पहुंच जाता था। ये तो ट्रेजर हंट जैसा लगता है। हाँ, एक तरीके से ऐसा ही था। निशानों की इस चेन को प्रकाश का पथ यानी पाथ ऑफ इल्यूमिनेशन कहते थे। जो भी व्यक्ति ब्रदरहुड में शामिल होना चाहता था उसे इसके साथ साथ आखिर तक चलना होता था। ये एक तरह का टेस्ट था। लेकिन अगर वेटिकन इल्यूमिनाटी को पकड़ना चाहें तो वो भी सीधे उन निशानों के पीछे चलकर वहां तक पहुंच सकते थे।
नहीं, वो रास्ता गुप्त होता था, एक पहेली की तरह। उसको इस तरह से बनाया गया था कि सिर्फ कुछ लोगों में ही ये क्षमता होती थी कि वे उनको पहचान कर गुप्त जगह पर बने हुए इल्यूमिनाटी चर्च को ढूंढ सकें। ये एक तरह की दीक्षा थी। ये सिर्फ सुरक्षा का उपाय नहीं था, बल्कि इससे वो उन वैज्ञानिकों का भी पता लगा लेते थे जिनके अंदर वाकई खास प्रतिभा होती थी। मुझे ये बात कुछ समझ नहीं आ रही। सन 1600 के दौरान इन धार्मिक लोगों में दुनिया के सबसे ज्यादा पढ़े लिखे लोग शामिल थे। अगर ये निशान पब्लिक प्लेसेस पर बने होते थे तो वेटिकन के लोगों में कुछ तो ऐसे ज़रूर होते जो उनके बारे में पता लगा लेते। हाँ, तुम्हारी बात सही है विटोरिया, ऐसा हो सकता था, लेकिन तब जब उनको उन निशानों के बारे में पता होता। असल में उनको इन निशानों की कोई जानकारी थी ही नहीं। इल्यूमिनाटी ने उनको इस तरह से बनाया था कि पादरी समुदाय के लोगों को कभी भी इस बात का अंदाज़ा ही नहीं लग सकता था कि वो संकेत हैं क्या। वो जिस तकनीक का इस्तेमाल करते थे उसे कहते हैं डिसिमुलेशन, यानी छिपाने की कला, कैमोफ्लेज। उन्होंने जिस तरह के संकेत चिन्हों का प्रयोग किया, प्राचीन रोम की बैकग्राउंड में वो दिखाई ही नहीं देते थे। वो एम्बिग्राम या किसी वैज्ञानिक संकेतों का प्रयोग नहीं करना चाहते थे क्योंकि वो लोगों को आसानी से दिखाई दे जाते। इसलिए उन्होंने एक बहुत ही होशियारी भरा काम किया। उन्होंने एक इल्यूमिनाटी कलाकार को बुलाया। ये वही गुमनाम बहुत ही प्रतिभाशाली कलाकार था जिसने उनके लिए एम्बिग्राम वाले संकेत चिन्ह बनाए थे। उन्होंने उस कलाकार को चार मूर्तियां बनाने का काम दिया। इन मूर्तियों को बनाने के लिए दो कड़ी शर्तें रखी गई थीं। पहली तो ये कि ये मूर्तियां रोम की दूसरी मूर्तियों जैसी ही दिखाई देनी चाहिए, ताकि उनके बारे में वेटिकन को कभी भी ये शक ना हो कि इनको इल्यूमिनाटी के लोगों ने बनाया है। दूसरी शर्त ये थी कि उन चारों मूर्तियों की एक खास थीम होनी चाहिए। हर मूर्ति विज्ञान के चार एलिमेंट्स में से हर एक के लिए एक श्रद्धांजलि जैसी होनी चाहिए। चार एलिमेंट्स? लेकिन एलिमेंट्स तो सौ से भी ज्यादा होते हैं, विटोरिया ने कहा। दरअसल नहीं, सन 1600 तक इतने एलिमेंट्स नहीं ढूंढे गए थे। एल्केमी में विश्वास रखने वाला हर आदमी ये मानता था कि ये पूरा यूनिवर्स सिर्फ चार एलिमेंट्स से बना है, धरती, हवा, आग और पानी। शुरुआती दौर में बने सलीब के जो निशान थे वो भी दरअसल इन्हीं चारों एलिमेंट्स को दिखाते थे। सलीब के जो चार हिस्से होते थे वो इन्हीं एलिमेंट्स को दिखाते थे। विटोरिया ये सब सुनते हुए मंत्रमुग्ध सी हो रही थी। यानी कि उस कलाकार ने चार कलाकृतियां बनाई जो दरअसल धरती, हवा, आग और पानी के लिए श्रद्धांजलि के रूप में तैयार की गई थीं। हाँ बिल्कुल, ये कलाकृतियां रोम में चारों तरफ फैली दूसरी कलाकृतियों के साथ पूरी तरह से घुल मिल जाती थीं। इल्यूमिनाटियों ने इन चारों को खास खास चर्चों को चुपचाप तोहफे के तौर पर दिया। उसके बाद उन्होंने अपने राजनीतिक प्रभाव का इस्तेमाल करके इनको उन चर्चों के अंदर स्थापित करवा दिया।
इनमें से हर एक मूर्ति एक तरह के संकेत का काम करती थी, जो बहुत ही बारीकी से अगले चर्च का ठिकाना बताती थी, जहाँ पर अगला चिन्ह रखा हुआ है। इस तरह से ये सुरागों की एक श्रृंखला का काम करती थी। जो भी व्यक्ति इल्यूमिनाटी में शामिल होना चाहता था, वो अगर धरती के प्रतीक वाले पहले चर्च में पहुँच जाता था तो फिर इसके सहारे वो हवा वाले संकेत, फिर पानी और अंत में चर्च ऑफ इल्यूमिनेशन तक पहुँच जाता था। वो तो ठीक है, लेकिन इससे इल्यूमिनाटी हत्यारे को कैसे पकड़ा जा सकता है? हाँ, अब तुमने असली सवाल पूछा। मैं बताता हूँ कि कैसे। इल्यूमिनाटी इन चारों चर्चों को एक खास नाम से पुकारते थे, द अल्टार्स ऑफ साइंस, यानी विज्ञान की बलिवेदियाँ। विटोरिया ने हल्की सी नाराजगी दिखाते हुए कहा, इस बात का क्या मतलब? माफ करना, लेकिन इस बात का तो कोई मतलब नहीं निकल रहा। लैंगडन उसकी तरफ देखकर मुस्कुराया और बोला, क्या तुम भूल गई? इल्यूमिनाटी हत्यारे ने फोन पर चेतावनी दी थी कि कार्डिनल्स की हत्या विज्ञान की वेदी पर दी जाने वाली बलियाँ होंगी। चार कार्डिनल, चार चर्च और विज्ञान की चार बलि वेदियाँ। विटोरिया का मुंह खुला रह गया। यानी आपका मतलब है कि वो चार चर्च जहां कार्डिनल्स की बलि चढ़ाई जाएगी, वो वही चर्च हैं जो प्राचीन पाथ ऑफ इल्यूमिनेशन को दिखाते हैं। हाँ, मुझे यही लगता है। लेकिन हत्यारे ने हमारे लिए ये सुराग क्यों छोड़ा? वो इसलिए क्योंकि उन्हें लगता है कि कोई इसको ढूंढ नहीं सकता। इन कलाकृतियों के बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है और उससे भी कम लोग ये मानते हैं कि उनका वाकई में कोई अस्तित्व है। पिछले 400 सालों से जिसके बारे में किसी को पता नहीं चला, उसके बारे में अगले पाँच घंटों में भला कैसे लग सकता है? और इसी कारण हमारे सामने ये बात बोलने में उन्हें किसी तरह की शंका नहीं रही होगी। और फिर एक बात और भी है, इल्यूमिनाटी को अब उनके पाथ ऑफ इल्यूमिनेशन की कोई ज़रूरत नहीं है। वे लोग आधुनिक दुनिया में रहते हैं, बैंकों के बोर्ड रूम्स, क्लब्स और गोल्फ के मैदानों में एक दूसरे से मिलते हैं। बात सिर्फ इतनी है कि आज की रात वो अपने रहस्य को दुनिया के सामने लाना चाहते हैं। अब तक वे लोग आर्काइव के बिल्कुल नज़दीक पहुंच चुके थे। लैंगडन ने सामने देखा, स्विस गार्ड आगे बने लॉन से निकलकर तेजी से दरवाजे में घुस रहे थे। गार्ड की नज़र जैसे ही इन लोगों पर पड़ी, वो रुक गया। फिर वो घूर कर उन्हें देखने लगा। उसे लग रहा था जैसे वो कोई सपना देख रहा हो। उसने अपना वॉकी टॉकी निकाला और उस पर बात करने लगा। साफ लग रहा था कि उसे जो आदेश दिया जा रहा था उस पर वो यकीन नहीं कर पा रहा था। वॉकी टॉकी बंद करने के बाद वो गुस्से से उन्हें घूरता हुआ बिना कुछ बोले इमारत के अंदर ले जाने लगा। उन्होंने स्टील के चार दरवाजे पार किए। दो जगह पर उन्हें पासवर्ड डालना पड़ा। एक लंबी सी सीढ़ी को पार करते हुए वे फॉयर में पहुंचे, जहां उन्हें दो पासवर्ड्स को मिलाकर एक ताला खोलना पड़ा।
अनेक हाईटेक इलेक्ट्रॉनिक दरवाज़ों से गुजरते हुए उन्होंने एक बड़ा हॉल पार किया, जिसके आखिरी सिरे पर बलूत के बने दो बड़े बड़े दरवाज़ों को एक साथ जोड़कर एक दरवाज़ा बनाया गया था। गार्ड ने दीवार में बने धातु के एक ताखे को खोला। उसके अंदर हाथ डालकर उसने कुछ पासवर्ड दबाया। खड़खड़ाहट की आवाज़ के साथ ही दरवाज़ा खुल गया। फिर गार्ड ने उनकी तरफ मुड़कर कहा, आर्काइव दरवाजे के उस तरफ है। मुझे यहाँ तक आपके साथ आने को कहा गया था। अब मुझे वापस जाना होगा। स्विस गार्ड्स को आर्काइव में जाने की इजाज़त नहीं होती। आप भी यहाँ तक सिर्फ इसलिए पहुँच पाए हैं क्योंकि हमारे कमांडर को सीधे कैमरलैंगो ने इसके लिए आदेश दिया है। लेकिन फिर हम वापस कैसे जाएंगे? सिक्योरिटी के ये सारे इंतज़ाम और पासवर्ड्स सिर्फ अंदर जाने के लिए हैं, बाहर आने में आपको कोई परेशानी नहीं होगी। इतना कहकर गार्ड मुड़ा और हॉल से बाहर निकल गया। इससे आगे की कहानी के लिए सुने एंजल्स एंड डीमंस का भाग पाँच।